दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं बायोलॉजी के टॉप 25 ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि परीक्षाओं में 100% पूछे जाते हैं। तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। 25 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर आप लोग सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, यदि कोशिका के राइबोसोम नष्ट कर दिए जाए तो क्या होगा, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन रखा गया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कर देना। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? तो देखिए, कच्चे फलों को दोस्तों जब आर्टिफिशियली पकाया जाता है तो उसमें किस गैस का प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर रहेगा एसिटिलीन गैस होती है दोस्तों, उसका प्रयोग किया जाता है। यानी कि बी राइट आंसर रहेगा पहले क्वेश्चन का सही उत्तर। चिपको आंदोलन मूल रूप से किसके विरुद्ध था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? वन की कटाई के, यानी कि वन कटाई के, तो राइट आंसर इज सी, ये आपको याद रखना है। तीसरा क्वेश्चन है, प्राणी जगत का दूसरा सबसे बड़ा प्राणी संघ कौन सा है? दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? प्राणी जगत का दूसरा सबसे बड़ा प्राणी संघ कौन सा है? तो राइट आंसर इज मोलास्का, यानी कि तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, थायराइड ग्रंथि का स्थान कहाँ है? क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? थायराइड ग्रंथि कहाँ पर होती है दोस्तों? गले में, थ्रोट में, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो कटक दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। देखिए, 6000 क्वेश्चन आंसर्स वाली मास्टर PDF अगर आप लोगों ने अभी तक परचेज नहीं किया दोस्तों तो ऑफर जल्दी समाप्त होने वाला है। एक सौ सत्तर रुपये की PDF में सभी सब्जेक्ट की PDF पूरी लाइफ टाइम के लिए आपको मिल रही है। मुझे लगता है कि अगर आप ये सारे सब्जेक्ट की बुक या PDF लेने जाएंगे तो पाँच सौ रुपये की तो कम से कम PDF आएगी, और अगर आप सारे सब्जेक्ट की अगर आप दोस्तों बुक लेंगे तो हज़ार पंद्रह सौ रुपये से कम आपकी बुक्स नहीं आएंगी। और ये सारे सब्जेक्ट वो है दोस्तों जो कि अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करेंगे तो ये पढ़ने ही पढ़ने पड़ेंगे। तो आप इस मास्टर PDF को पढ़िए, पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों मात्र एक सौ सत्तर रुपये में। और यहाँ पर देखिए हमने व्हाट्सअप नंबर भी दिया है आपकी हेल्पलाइन के लिए। अगर आपको PDF लेनी है, केवल PDF से संबंधित ही जानकारी यहाँ पे मिलेगी और कुछ नहीं मिलेगा।
PDF लेने के लिए लिंक भी मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक अवेलेबल है। दो फ्री PDF भी आपको हमारे व्हाट्सअप नंबर से मिल जाएगी जब आप पेमेंट करके हमें स्क्रीनशॉट भेज देंगे। छठा क्वेश्चन है दोस्तों, सर्वप्रथम जेनेटिक कोड की खोज किसने की थी? व्हाट्सअप नंबर नीचे की साइड यहाँ पर लिखा हुआ मिलेगा हर एक स्लाइड में। छठे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? डॉक्टर हरगोविंद खुराना ने, यानी कि छठे क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। सातवां क्वेश्चन है, स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसने किया था? तो राइट आंसर रहेगा रेने लेनेक ने, यानी कि सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। आठवां क्वेश्चन है, एमएमआर का टीका किस बीमारी में दिया जाता है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? मेसल्स, मम्प्स और रुबेला में, यानी कि राइट आंसर इज बी, ये आपको याद रखना है। नौवां क्वेश्चन है, कोशिका में भोजन या ग्लूकोज का ऑक्सीकरण कहाँ होता है? तो दोस्तों कोशिका द्रव यानी कि साइटोप्लाज्म में, यानी कि नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। दसवां क्वेश्चन है, आयोडीन स्टेट का प्रयोग किसकी उपस्थिति जांचने के लिए किया लिए होता है दोस्तों? दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? कार्बोहाइड्रेट, यानी कि दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, श्वसन किस प्रकार की क्रिया है? सेशन अच्छा लगे तो लाइक भी कर देना दोस्तों, अपने भाई बहन के साथ में भी शेयर कर सकते हैं। और अगर आपको सारी वीडियोस देखनी है साइंस की या फिर किसी भी सब्जेक्ट की, तो आप यूट्यूब पे सर्च कर लेना है तो only top study science playlist, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, वहाँ पर आपको हर एक सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑक्सीकरण क्रिया, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर बारहवां है, जीव विज्ञान की वह कौन सी शाखा है जिसके तहत कोशिकाओं यानी कि सेल्स का अध्ययन किया जाता है? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों साइटोलॉजी। ठीक है, बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, फेफड़ों को ढकने वाला आवरण क्या कहलाता है? तो प्लूरा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों, यानी कि क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ब्रीडिंग की वह कौन सी प्रक्रिया है जिसके द्वारा उच्च विटामिन अवस्था सॉरी अथवा प्रोटीन और अत्यधिक वसा वाली फसलें उगाई जाती है?
बायोफर्टिफिकेशन, यानी कि दोस्तों राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही उत्तर। कोशिका का बिजली घर यानी कि पावर हाउस किसको कहा जाता है? तो कोशिका का पावर हाउस दोस्तों किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को, यानी कि पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। सोलहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक फल पकाने वाला हार्मोन है? राइट आंसर रहेगा एथिलीन, यानी कि सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था दोस्तों? तो ह्यूगो डी व्रीज, यानी कि right answer is option D. सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अट्ठारहवां क्वेश्चन है, ऊंट का कुबड़ किस उत्तक का बना होता है? तो वसामय उत्तक का दोस्तों, अट्ठारहवें का राइट आंसर डी हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, इनमें से क्या केवल पौधों में पाया जाता है? क्या केवल पौधों में पाया जाता है? दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? उन्नीसवें का राइट आंसर रहेगा कोशिका भित्ति, यानी कि उन्नीसवें का राइट आंसर डी हो जाएगा। बीसवां क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण की दर सबसे अधिक किस रंग के प्रकाश में होती है? तो लाल में दोस्तों, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। एंजियोस्पर्म में अपने बीज में एक से अधिक भ्रूण पैदा करने की घटना को क्या कहते हैं? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों प्रोलोब्राइन, यानी कि राइट आंसर is सी। इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। बाईसवां है, ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक किसने लिखी है? ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक लिखी है दोस्तों चार्ल्स डार्विन ने, यानी कि बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। मानव शरीर में विटामिन ए कहाँ भंडारित होता है? तो तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों यकृत, यानी कि लीवर में। तो तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। चौबीसवां क्वेश्चन है, यदि कोशिका के राइबोसोम नष्ट कर दिए जाए तो?
तो प्रोटीन संश्लेषण नहीं होगा। चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। पच्चीसवां क्वेश्चन है, मनुष्य का एक कवक जनित रोग यानी कि फंगल बोन डिजीज है। पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दाद हो जाएगा, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा पच्चीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। मेरे प्यारे दोस्तों, 25 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं, एक तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताएंगे। थायराइड ग्रंथि का स्थान कहाँ है, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है, इसका भी आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। Only Top Study App को डाउनलोड नहीं किया तो ऐप डाउनलोड कर लीजिए, 5 स्टार की रेटिंग करिएगा। उसके बाद में आपको यहाँ से डेली करंट अफेयर की PDF और कई यूट्यूब की फ्री PDF मिलना स्टार्ट हो जाएगी। मास्टर PDF पर दोस्तों ज़बरदस्त ऑफर है अभी, इसमें सभी सब्जेक्ट की PDF मिला करके 6000 क्वेश्चन आंसर्स प्लस 2 फ्री PDF मिला करके 8000 क्वेश्चन आंसर्स मिल रहे हैं मात्र एक सौ सत्तर रुपये में पूरी लाइफ टाइम के लिए। आप चाहे किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, आपको इन सभी सब्जेक्ट की बुक या PDF लेनी पड़ेगी तो तैयारी करने के लिए, और ये 1500 से 1000 रुपये की दोस्तों आपको कम से कम तो पड़ने वाली है इतने की, ठीक है। तो मैं आपको एक सौ सत्तर रुपये में कंप्लीट तैयारी दे रहा हूँ ऑल सब्जेक्ट की, बस आपको पढ़ना है। तो प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये PDF लेनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ से परचेज कर सकते हैं, या फिर आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करके भी PDF का लिंक ले सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।